तो इन्होंने घुटना टेक करके माफी मांगा है, और जिस तरह से इन्होंने घुटना टेका है, समाज इन लोगों को माफ नहीं कर सकता। करके सीना तान करके कहोगे कि मैं महाराजा सुहेलदेव जी का वंशज हूँ, असली वंशज हूँ, तुम्हारे जैसा तो नकली कोई राजभर हो ही नहीं सकता। Akhilesh yadav जी ने जब आपको गठबंधन में सत्रह सीट दिया था तब आपने कभर को लड़ाया था। असली अगर सुहेलदेव जी के वंशज थे तो छह वोट क्यों नहीं रामजतन राजभर को करा दिए हैं?
हमारे साथ में ओम प्रकाश राजभर की पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और मौके पे सुहेल देव समाज स्वाभिमान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष महेंद्र राजभर जी हैं। इनसे बात करेंगे कि ये जो राजभर समाज, जो ओम प्रकाश राजभर कभी कहते थे कि स्वाभिमान से समझौता ना करने की बात करते थे, लेकिन एक चुनाव के उनके बेटे इस तरह से घुटने टेकवा के माफ़ी मंगाई जा रही है, क्या कहेंगे और इसका समाज में क्या असर है? खासकर स्वागत है सर।
धन्यवाद।
ये अरविंद राजभर का आजकल मामला देख रहे होंगे, खूब सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। वो जिस तरह से Brijesh pathak ने उनसे माफ़ी मंगवाई, घुटने पे टिकवा दिया। क्या अब एक पार्टी मतलब कहाँ राजभरों का इस समय क्या ये चल रहा है कि राजभर इतना हो गया कि एक सीट के लिए घुटनों पे टिक, टिकना पड़ेगा?
देखिए, मैं बतावें, जो रहा सवाल आपके माफ़ी का, तो महाराजा सुहेलदेव जी ने जो देश के आबरू को बचाने के लिए लड़ाई लड़ने का हथियार जो उन्होंने उठाया था, आताताई जो विदेशी लुटेरा था, देश को लूटने के लिए देश पर चढ़ाई किया था, महाराजा सुहेलदेव जी अकेले अपने सेना के बल पर सवा लाख आताताइयों के सेना का वध किया, उन्होंने घुटना नहीं टेका। लेकिन बाहर राजनीति, राजनीति में आज़ादी से लेकर के अब तक पहली बार हम सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी के कार्यकर्ता और नेता देखे हैं कि बाहर माफी घुटना टेक करके Brijesh pathak जी ने अरविंद कुमार राजभर से माफी मंगवाया। ये बड़ी शर्मसार बात है, ये जान लीजिए। पूरे समाज को, पूरे समाज को आज जो ओम प्रकाश राजभर का बेटा पूरे समाज के लोगों को शर्मसार किया हुआ है, मैं आपको विश्वास इस बात का आपके चैनल पर जितने दर्शक आपको देख रहे हों, हमको देख रहे हों, वहाँ तक अपनी आवाज़ मैं पहुँचाना चाहता हूँ। जो इन्होंने घुटना टेक करके माफ़ी मांगा है और जिस तरह से इन्होंने घुटना टेका है, समाज इन लोगों को माफ़ नहीं कर सकता है। अब तो ये देखना है आपको, एक जून का इंतजार करना है। जो इन लोगों को वहम है कि हम माफ़ी मांग करके फिर अगला दिन वो पलटवार करता है कि हमने माफ़ी कहाँ मांगा। अरे गजब भाई, राजनीति में तो हम पहली बार इस तरह का नौटंकी और ड्रामा देखे हैं।
कहते हैं ऐसी क्या है ओम प्रकाश राजभर इतनी बड़ी बड़ी बात करने वाला कौन सा वो आ गया कि राजभर समाज का बेटा जाके उनके सामने घुटना टेक दिया जिनको गरियाते थे। तो इसमें जो राजभर समाज है उसके उन, उनके बीच में क्या संदेश जा रहा है इसमें?
देखिए, मैं बताऊं आपको, ओम प्रकाश राजभर का ये कल्चर रहा है। जब से ओम प्रकाश राजभर ने पार्टी बनाया तब से लेकर के और आज तक यही बयान देता हुआ चला आया। जिसके साथ रहा, जब तक रहा तब तक उसको अपना मान करके काम किया, और जैसे साथ छोड़ा वैसे गाली फक्कड़ अनाब शनाब, मतलब जो दिमाग में आ जाए वो बोलते हुए आदमी जाता है।
आप उनकी पार्टी के,
इस नाते नहीं, इस नाते राजनीति में ओम प्रकाश राजभर का कोई स्तर नहीं है।
मेरा एक सवाल है, सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी ओम प्रकाश राजभर गुट Bjp के साथ है, सुहेल देव समाज स्वाभिमान पार्टी महेंद्र राजभर गुट किसके साथ है?
माननीय अखिलेश जी के साथ समाजवादी पार्टी इंडिया गठबंधन के साथ है, इसमें कहीं कोई संशय और दो राय नहीं है।
साथ है समाजवादी पार्टी के साथ।
एकदम समाजवादी पार्टी के मैं साथ हूँ, माननीय अखिलेश जी के साथ मैं कंधा मिलाया हूँ और कंधा मिला करके ईमानदारी से चलता रहूँगा।
हाँ।
आपने एक बात और जिक्र किया Ghosi loksabha चुनाव का, आपको मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं, जितने दर्शक आपके चैनल पर होंगे उनको भी विश्वास दिलाना चाहता हूं। अभी आठ महीना पहले घोसी विधानसभा में उपचुनाव हुआ, देखे होंगे आप, गए होंगे, हाँ गए थे आप, आए थे आप, आए थे, आपने बयान भी लिया था।
देखे थे, कवर किया जी, हाँ कवर किया था घोसी हमने खूब।
मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं, बड़े पैमाने पर हमारा समाज, हमारा समाज सुहेल देव सम्मान स्वाभिमान पार्टी को अपना पार्टी मान करके, हम कार्यकर्ताओं को नेता मान करके, कार्यकर्ता मान करके बड़े पैमाने पर समाजवादी पार्टी चुनाव चिन्ह साइकिल को लोगों ने वोट किया और उसी घोसी उपचुनाव के रिजल्ट को Ghosi loksabha में तब्दील वहां की जनता करना चाहती है। जनता के साथ साथ हमारा समाज भी उसी रिजल्ट को दोहराना चाहता है।
ओम प्रकाश राजभर के साथ आपने लंबे समय तक काम किया है, लेकिन ये जो उनका जिस पार्टी के साथ थे, जब समाजवादी पार्टी के साथ थे ओम प्रकाश राजभर, तब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi adityanath तो कहते थे इनको ऐसी जगह भेजेंगे जहां भीख मांगने की जगह नहीं हो, भीख मांगने की ट्रेनिंग देंगे, घंटा बजाएंगे, तमाम इस तरह के। और Akhilesh yadav को मुख्यमंत्री बना रहे थे और उन्होंने तमाम उनके कह रहे थे कि पूरे उत्तर प्रदेश में किसी ने काम किया तो Akhilesh yadav ने किया। अब जब इनका साथ छोड़ के उधर चले गए हैं तो लगातार वो कह रहे हैं कि सैफई इनको भेजेंगे, अंडा बेचवाएंगे, ये समाप्तवादी पार्टी हो जाएगी। ये कौन सा गुण है कि मतलब जैसे उधर जाते हैं तो आपने काम किया है तो क्या है उनका ये जो
अच्छा, ये समा, समाप्तवादी पार्टी हो जाएगी कि समाजवादी पार्टी रहेगी, इसमें बहुत तर्क वितर्क करने की जरूरत नहीं है। समा, समाजवादी पार्टी समाप्त होगी कि ओम प्रकाश राजभर समाप्त होंगे, इसी चौबीस का चुनाव तय कर देगा। जैसे आपने देखा होगा, अभी एक बात और आपने जिक्र किया, मैं आपको बताऊं, ये खुद आप लोगों के चैनल पर आकर के बयान दिए हैं कि भारतीय जनता पार्टी में जो पिछड़े समाज के नेता हैं वहां जाकर के जूता पालिश करने का काम करते हैं। हो गया मतलब अब अब तो ये सिद्ध हो गया ना कि ओम प्रकाश राजभर भी भारतीय जनता पार्टी के यहाँ गए हैं जूता पालिश करने के लिए, ये तो सिद्ध हो गया ना। दूसरा चीज मैं आपको बताऊं, अब क्या मोदी जी ने जो तेल बेचा, रेल बेचा, सेल बेचा, क्या वापस हो गया? क्या वापस करा दिए हैं क्या ओम प्रकाश राजभर की वहाँ फिर चले गए हैं?
हाँ, खूब मुद्दा उठाते थे।
हाँ, मतलब पहले तो ये मुद्दा उठाते थे कि आज के डेट में देश और प्रदेश में महंगाई से गरीब त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहा है। महंगाई खत्म हो गई का? जो सिलेंडर, यही बोलते थे ओम प्रकाश राजभर कि 400 का, जब कांग्रेस का जमाना था, कांग्रेस की सरकार थी, समाजवादी पार्टी की सत, सत्रह तक सरकार थी, तो 400 कुछ रुपये में सिलेंडर मिलता था। अब तो 1200 रुपया मिल रहा है। इसका मतलब कि ओम प्रकाश राजभर 400 करा करके भारतीय जनता पार्टी में गए हैं का? ये सवाल ओम प्रकाश राजभर से मजबूती से आप लोगों को पूछना चाहिए।
नहीं, जब पूछते हो तो कहते हो चुनावी जुमला होता है।
नहीं, चुनावी जुमला का सब चुनावी जुमला है। जो गाली आप दिए हो, माँ की गाली दिए हो, वो भी चुनावी जुमला है। अगर चुनावी जुमला है तो इंतजार करो समय का। यही जनता।
माँ की गाली देखिए Bjp वालों को दिए थे, Bjp वाले उनको मंत्री बना दिए, है ना?
<laughs> घबराइए मत, मंत्री नहीं बना दिए।
अगर उनको ऐसा लगता।
जैसे गांव देहात में एक बात आपने देखा होगा, आप लोग भी गांव देहात से ही आते हैं, जैसे हम लोग भी देहाती क्षेत्र से आते हैं, उसी तरह से आप लोग भी देहाती क्षेत्र से ही आते हैं। देहात क्षेत्र में देखे होंगे लोग व्रत करते हैं, लोग व्रत करते हैं, व्रत में कुछ खाया नहीं जाता है। तो ओम प्रकाश राजभर चुनाव की अधिसूचना जारी होने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने खाना परोसी हुई थाली उनके सामने कर दी है। और जब खाने का टाइम होगा, आचार संहिता खत्म होगा, चुनाव खत्म होगा, तो वही थाली भारतीय जनता पार्टी वहाँ से हटा देगी। जैसे आज ताक रहे हैं ना, आचार संहिता में कोई काम तो हो नहीं सकता, कोई घोषणा तो ये कर नहीं सकते, फिर भी ये घोषणा ही मंत्री हैं, फिर भी ये घोषणा ही मंत्री हैं, अब कुछ कर नहीं सकते चुनाव आचार संहिता में।
हम्म, नहीं हो।
आप देखिएगा, आप जैसे चुनाव आचार संहिता खत्म होगा वैसे फिर ओम प्रकाश राजभर पैदल हो जाएंगे।
बड़ी ब्रेकिंग दे रहे हैं आप,
अरे हम ब्रेकिंग का दे रहे हैं, कोई गलत ब्रेकिंग थोड़े दे रहा हूँ। ये आप देखिए, आठ महीना अपने आप को मंत्रिमंडल में जाने के लिए तलवा चाट रहे थे कि नहीं चाट रहे थे?
चुनाव बाद हटा दिए जाएंगे
भारतीय जनता पार्टी एनडीए गठबंधन में आठ महीना पहले ये शामिल हुए थे और आठ महीना तक इंतजार करते रहे कि अब मिली तब मिली, अब मिली तब मिली। मिलते मिलते आठ महीना बाद मंत्रिमंडल में इनको कैसो कैसो जगह मिला।
चुनाव के समय।
हाँ, कैसो कैसो चुनाव के टाइम में इनको भारतीय जनता पार्टी ने जगह दिया। उसके बाद भी एक हफ्ता बाद इनको कारभार कौन सा विभाग मिलेगा उस विभाग को इन्होंने सौंपा। और आपको बतावें, केवल चुनाव भर ही, केवल चुनाव भर चुनावी मंत्री इनको लोगों ने बनाया है। अब देखना ये है, अब देखना ये है, अब जो भारतीय जनता पार्टी के साथ ये किए हैं रिजल्ट देने के लिए, कहते हैं ना सीना तान करके कि अगर ये देश में हम आने बानी तो हमनों की बेटी बेटा का हिस्सा मिले के चाहिए। Mahendra rajbhar आपके चैनल पर आकर के कह रहा है, आज घूम करके कह रहे हैं एक ही समाज का नौजवान चुनाव लड़ रहा है। मैं तो आपसे कहना चाहता हूं कि आज तो भारतीय जनता पार्टी ने आपको एक सीट दिया है, तो एक तो राजभर के बेटा को आपने दे दिया। जब सत्रह सीट Samajwadi party के गठबंधन में, Samajwadi party का नेता माननीय Akhilesh yadav जी ने जब आपको गठबंधन में सत्रह सीट दिया था, तब आपने कभर को लड़ाया था, जिसके बल पर तुम्हारी पार्टी बनी, उस समाज का एक भी बेटा और बेटी टिकट न पावे और घूम करके सीना तान करके कहोगे कि मैं महाराजा सुहेलदेव जी का वंशज हूँ, असली वंशज हूँ। तुम्हारे जैसा तो नकली कोई राजभर हो ही नहीं सकता है। तुम का असली बनोगे जी? जब सत्रह सीट मिला असली तो तुम Mahendra rajbhar तुम्हें तब मानता जब सत्रह सीट तुम्हें मिला था, तो दर्जन भर अपने कार्यकर्ताओं को चुनाव लड़ाते, पांच ठो राजभर के बेटा को भी चुनाव लड़ा लड़ा लेते। राजभर के बल पर न तुम्हारी पार्टी बनी थी। हाँ, आज घूम करके कह रहे हो। यही माननीय Akhilesh yadav जी एमएलसी के लिए राम जतन राजभर जी को टिकट दिया था, पर्चा भरवाए थे। जब तुमको ये लगा, आज लग रहा है जो प्रचार कर रहे हो कि एक ही राजभर का बेटा लड़ रहा है, तो माननीय अखिलेश जी ने दिया था ना, हाँ, रामजतन राजभर जी को एमएलसी प्रत्याशी इन्होंने बनाया था।
हम्म, रामजतन राजभर।
तुम्हारे पास छह वोट था, असली अगर सुहेलदेव जी के वंशज थे तो छह वोट क्यों नहीं रामजतन राजभर को करा दिए? हैं, जब तुम्हारा पारी आवे तो राजभर का बेटा दिखाई दे, तुम्हारा परिवार दिखाई दे। ओम प्रकाश राजभर शुद्ध रूप से सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी जो उन्होंने बनाया है, अपने लिए और अपने परिवार के लिए उन्होंने बनाने का काम किया है। अब तो एस सी एस टी आरक्षण का कोई मतलब नहीं है। अब तो S C S S C S T आरक्षण पर अब तो ल-, क्या हो गया है का? हैं, अंदरवा जा करके फोटो खिंचा करके कभी बाबा के साथ, कभी अमित शाह के साथ, कभी मोदी जी के साथ फेसबुक पर डाल करके वायरल करते हैं कि हम ही लड़ सकता हूँ लड़ाई। क्या हो गया है का कि आप ही लड़ाई लड़ सकते हो? हैं, लड़ना है तो सदन में जा करके लड़ो, और सदन में लड़ करके अमित शाह जी से, मोदी जी से, बाबा जी से कह करके आप करा देते, तब ना Mahendra rajbhar मानता कि तुम ही समाज की लड़ाई लड़ रहे हो। हैं?
तो ये Mahendra rajbhar जी थे, घोसी से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप भी बने रहें, अपनी प्रतिक्रिया हमें जरूर दें, बने रहें हमारे साथ। कैमरामैन लक्ष्मण के साथ मैं बबलू यादव की रिपोर्ट, घोसी। धन्यवाद।